नमस्कार देरी चैनल में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे चपाती स्टिक्स घरों में अक्सर रोटी बच ही जाती है उन्हें फैंकने की बजाए हम इन बची रोटीों से कुछ स्वादिश्ट ब्यांजन बना सकते हैं इसके लिए हम लेंगे बची हुई चपाती 5, बेसन 100 ग्राम, सुजी 40 ग्राम, अमचूर आरा चमच, अजवाएन आरा चमच, टेल 2 चमच, हल्दी आरा चमच, नमक, स्वादनसार सबसे पहले बेसन लिए उसमें सुजी, अजवाएन, हल्दी, आमचूर, नमक वोद तेल मिलाकर पतला गोल तैयार कर लें और चपाती को छूरी से काट कर लंबे लंबी स्ट्रेप्स बना लें अब इनको बेसन के घोल में डूबोकर गरम तेल में तल लें जब करारी हो जाए तो बाहर निकाल दें लीजे आपकी पची रोटियों से बने स्टिक्स त्यार है इसे आप नाश्टे में चट्नी या सौस के साथ परूस सकते हैं अगर आपको मेरा चैनल पुसंद आए तो सब्सक्राइब करना ना भूले मेरे नए वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले क्ट आपकी अपकी आपकी आपकी युझ मेरा थोज़ करना भूले युझ मेरे आपकी जाए घोड़ युझ